दोस्तों, आज से पंद्रह सोलह साल पहले कबाड़ के बिजनेस को लोग छोटा बिजनेस मानते थे और लोग इसे करना पसंद नहीं करते थे। लेकिन दोस्तों अब बहुत सारे लोग इस बिजनेस को करना चाह रहे हैं, पढ़े लिखे भी और अनपढ़ लोग भी इस बिजनेस को कर रहे हैं। तो आखिर क्या हो गया आज कि लोग इस बिजनेस के लिए इतने उत्सुक हैं? तो दोस्तों इस बिजनेस में मुनाफा बहुत ज़्यादा हो गया है, इसीलिए लोग इस बिजनेस को करना चाह रहे हैं। तो दोस्तों आज इस बिजनेस के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हम सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे कि आखिर हम इस बिजनेस को कितने प्रकार से कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात किया जाए कम बजट की, यानी कि अगर आपके पास बहुत ज़्यादा कम पैसा है, यानी कि आपके पास ज़्यादा पूंजी नहीं है, तो आप इसको कम पैसे में कैसे शुरू कर सकते हैं। तो शुरुआत में आप क्या कर सकते हैं कि घर घर जाकर जो है कूड़े होते हैं, जो कबाड़ी होते हैं, आप उनको खरीद सकते हैं और अपने शहर के जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, जो डीलर होते हैं, उनको आप जो है जाकर बेच सकते हैं और अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। यानी कि आपको क्या करना है कि घर घर जाकर जो है कूड़े करकट कबाड़ को इकट्ठा करने हैं और उनको ले जाकर डीलर के पास बेचना है। अगर आप ज़्यादा कूड़ा करकट इकट्ठा कर पाते हैं, यानी कि अगर आपके पास ज़्यादा कबाड़ है, तो आप सीधे जो है फैक्ट्री जहाँ पर रिसाइकलिंग का काम होता है, आप वहाँ भी जाकर बेच सकते हैं। लेकिन दोस्तों वहाँ पर बेचने के लिए आपको जो है ज़्यादा मात्रा में जो है भंडार होना चाहिए, आपके पास ज़्यादा मात्रा में कबाड़ होना चाहिए, तब आप जो है डायरेक्ट बेच सकते हैं। नहीं तो आपको जो है डीलर से संपर्क करना पड़ेगा, आपको ले जाकर डीलर को बेचना पड़ेगा। तो सबसे शुरुआत में तो आप ये कर सकते हैं, कम बजट आपके पास है तो, यानी कि अगर आपके पास कम बजट है तो आप जो है डीलर को लेकर बेच सकते हैं। दोस्तों चलिए अब बात करते हैं कि आखिर हम इस बिजनेस को दूसरे तरीके से कैसे कर सकते हैं। अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, यानी कि अगर आपके पास पूंजी ज़्यादा है, तो आप क्या कर सकते हैं कि जो बड़े बड़ी दुकानें होती हैं आप उनसे डील कर सकते हैं, या फिर जो शॉपिंग मॉल होते हैं आप उनसे भी डील कर सकते हैं। उनसे डील क्या कर सकते हैं कि आप आपके पास जो भी कूड़ा करकट यानी कि जो भी कबाड़ निकलेगा आप मुझको बेचेंगे, उसके बदले में मैं आपको पैसा दूंगा। तो इस टाइप से आप जो है बड़े बड़े दुकानों से डील कर सकते हैं। या फिर जो छोटे छोटे जो घूम घूम कर खरीदते हैं, जो फेरी वाले होते हैं, जो थोड़ी थोड़ी मात्रा में कबाड़ खरीदते हैं जा जाकर घूम घूम कर गाँव में, आप उनसे भी डील कर सकते हैं और उनसे भी जो है कबाड़ खरीद सकते हैं। यानी कि आपको क्या करना है, जो छोटे छोटे घूम घूम कर फेरी वाले होते हैं जो जो है कबाड़ इकट्ठा करते हैं, आप उनको उनसे माल खरीदना है, और दूसरे जो दुकानदार होते हैं उनसे माल खरीदना है, और सारे जो है कबाड़ को खरीद कर जो है सीधे फैक्ट्री या फिर जहाँ रिसाइकलिंग का काम होता है आप वहाँ ले जाकर जो है इन सारे माल को जो है बेच सकते हैं। यानी कि आप सप्लायर बन सकते हैं, आप बड़े डीलर बन सकते हैं। दूसरा तरीका है यह करने का, अगर आपके पास जो है बजट ज़्यादा है तो। और तीसरा तरीका यह है कि आप खुद रिसाइकलिंग का काम शुरू कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपको ज़्यादा है इन्वेस्टमेंट लगेगा, इसमें आपको लाखों का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, तो इसे तो आप रहने दीजिए। आपके पास दो ऑप्शन है करने के लिए अगर आपके पास बजट कम है तो, क्योंकि इसका काम करना जो है कई तरीके से कर सकते हैं, बजट के ऊपर है। आप इसे तीन तरीके से कर सकते हैं, मैंने आपको तीनों तरीके बता दिए। तो आपको कौन सा तरीका बेस्ट लगता है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।
दोस्तों चलिए अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं लाइसेंस के बारे में कि आपको कौन सा लाइसेंस लेना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आप इसको छोटे स्तर पर शुरू करते हैं कम इन्वेस्टमेंट करके तो आपको कोई भी लाइसेंस नहीं लेना पड़ेगा। लेकिन फिर भी अगर आप जो है इसके बारे में सोचते हैं ज़्यादा तो आप क्या कर सकते हैं कि नगर पंचायत से आप जो है ले सकते हैं या फिर आप नगर निगम से भी ले सकते हैं, वहाँ लिखित रूप से आप लिखवा सकते हैं वहाँ जाकर ऑफिस में। और दोस्तों चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि माल कहाँ बेचें। मान लीजिए आपने जो है कबाड़ इकट्ठा कर लिया, लेकिन अब इसको बेचें कहाँ, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं इसका जवाब देता हूँ। अगर आप यूपी रहते हैं या फिर यूपी के आसपास तो वहाँ कानपुर में इसका जो है सप्लाई होता है, वहाँ जाता है सारा माल, तो वहाँ जाकर आप जो है सप्लाई कर सकते हैं। हर शहर हर राज्य में कहीं ना कहीं रिसाइकलिंग का काम होता ही है, तो आप जो है वहाँ डायरेक्ट बेच सकते हैं अपना माल, अगर आपके पास ज़्यादा मात्रा में माल है तो। नहीं तो आपको जो है डीलर से संपर्क करना पड़ेगा। अगर आप छोटे स्तर पर शुरू कर रहे हैं तो आपको डीलर को माल जो है बेचना पड़ेगा। दोस्तों इसके अलावा आपको जो है जगह की ज़रूरत पड़ने वाली है जहाँ पे आप जो है सारा माल स्टोर करेंगे, यानी कि जितने भी कबाड़ की सामग्री होती है आपको उनको जो है कहीं पर रखना पड़ेगा, स्टोर करना पड़ेगा। और ऐसी जगह पर आपको जो है जगह लेनी पड़ेगी किराए पर, या फिर अपनी खुद की है तब तो और अच्छी बात है, जहाँ पे जो है आराम से गाड़ी आ जा सके, यानी कि जो बड़ी चार चक्के वाहन होते हैं, बड़े बड़े जो ट्रक होते हैं, उनके आने जाने की सुविधा होनी चाहिए, क्योंकि आपके पास गाड़ियों का काम बहुत ज़्यादा रहेगा, क्योंकि गाड़ियाँ आएंगी जाएंगी, जो है आपको माल भेजना पड़ेगा या फिर माल उतारना पड़ेगा, लाना पड़ेगा, तो इन सब के लिए जो है जगह होनी चाहिए वहाँ पर गाड़ी खड़ी करने के लिए। तो ऐसी जगह पर जो है आपको किराए पर जो है मकान लेनी पड़ेगी और जो है इसकी व्यवस्था तो आपको करनी पड़ेगी। और जगह थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए, यानी कि जो जगह है, स्पेस है, कबाड़ इकट्ठा करने के लिए जो है जगह थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए, क्योंकि कबाड़ होता है ज़्यादा मात्रा में, ज़्यादा से ज़्यादा आपको कबाड़ इकट्ठा करना है, आपका यही तो लक्ष्य है, यही तो मुख्य धंधा है, तो आपको जो है जगह की जरूरत तो यहाँ पर पड़ने वाली है दोस्तों, तो जगह की भी आपको व्यवस्था करनी पड़ेगी। दोस्तों यहाँ पर अब सवाल आता है कि आखिर हम इसे कितने पैसों में शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका कोई लिमिट नहीं है, आप इसको शुरुआत में चालीस पचास हज़ार रुपये से भी शुरू कर सकते हैं और दो से पाँच लाख रुपए के बीच में भी शुरू कर सकते हैं। लेकिन आपका स्तर लेवल कैसा है वो देख लीजिए, क्योंकि आपको जो है कबाड़ या फिर जो है भंगार आपको खरीदने पड़ेंगे, तो देख लीजिए कि आप कितने मात्रा में खरीद रहे हैं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में खरीदेंगे तो आपको जो है ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ेगी, अगर आप कम मात्रा में खरीद रहे हैं तो आपको कम पैसा लगेगा, तो वो आपके ऊपर डिपेंडेंट है। और कमाई की बात करें तो यहाँ पर कमाई के बारे में देखा जाए तो किस हिसाब से बिक रहा है। दोस्तों यहाँ पर हम बात करें कबाड़ के बारे में कि कबाड़ की कीमत क्या है, तो दोस्तों जैसे कि लोहा हो गया, तो लोहा कितने रुपए किलो चल रहा है, कितना भाव है इसका, उस हिसाब से आपको पैसा मिलने वाला है। आप कितने रुपए किलो खरीदते हैं और उस हिसाब से कितने में बेचते हैं, इस सब पर डिपेंड करता है सारी चीज़ें। और जो किताबें कापियाँ होती हैं, किताबें होती हैं, उनको आप कितने में खरीद रहे हैं, किस हिसाब से कितने किलो रुपए में खरीद रहे हैं और कितने रुपए किलो में इसे बेच रहे हैं, इन सब के ऊपर जो है फ़ायदा आपका है। तो आप कितने में खरीदते हैं, कितने में बेचते हैं, आपका जो है धंधा देख लीजिए। आपके लोकल मार्केट में रेट क्या चल रहा है, आपको इसको पता करना पड़ेगा कि आखिर कितने में लोहा खरीदा जा रहा है, कितने में बेचा जा रहा है, कितने में किताबें कापियाँ खरीदी जा रही हैं, कितने में बेची जा रही हैं, इन सबको जो है जानकारी आपको इकट्ठी करनी पड़ेगी। और जो है आपको डीलर से भी संपर्क करना पड़ेगा। और आपको जो है आप गूगल का भी सहारा ले सकते हैं कि मेरे आसपास कहाँ पे रिसाइकलिंग का काम होता है, आप वहाँ भी डायरेक्ट जो है सप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे अच्छा यह रहेगा बेचने का तरीका।
तो दोस्तों अगर आपका कोई भी सवाल है तो जाएं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछें, मैं उसका उत्तर जरूर दूंगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।